साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। आज हम एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं defamation केस को लेकर। साथियों सबसे पहले मैं डिस्कस करूंगा केस को, फिर उसका practical एप्लीकेशंस क्या है उसको मैं डिस्कस करूंगा, और एक जनरल सामान्य सिनेरियो जहां पर ये साइटेशन फिट बैठती है। साथियों कई बार ऐसा होता है कि हमारी पत्नियां हमारी माना नहीं करती हैं और सोशल मीडिया पर जाकर हमारे खिलाफ अभद्र टिप्पणियाँ करती है। आप परेशान हो जाते हो कि क्या करें, कानून में जो है रेमेडी क्या है, किस तरह से अपने राइट्स को जो है सिक्योर करें। तो उस कॉन्टेक्स्ट में बॉम्बे हाईकोर्ट का एक रिसेंट जजमेंट है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। क्या है ये जजमेंट, एक एक पॉइंट को जो है नोट डाउन करते हुए चलेगा। सबसे पहले जो है हम नोट डाउन करेंगे जजमेंट का नेम, ये है मालाबार वर्सेस साजन शेख। नोट कर लिया आपने, ये तो हो गया जजमेंट का नाम। जजमेंट है 7 अगस्त 2024 का, जजमेंट है बॉम्बे हाई कोर्ट का, और ये पास किया गया है ऑन द इंटरिम एप्लीकेशन जो कि कंसर्न सूट नंबर 24425/24 में जो है पारित हुआ है। और ये जजमेंट हालांकि बॉम्बे हाई कोर्ट का है, पर इतना लंबा आपको जाने की जरूरत नहीं किसी हाई कोर्ट में। आप अपना जो कंसर्न मजिस्ट्रेट कोर्ट है जहां पर सिविल रेमेडीज़ जो है आपको मिल सकती है, वहां जाकर भी आप रेमेडी जो है वो सिक्योर कर सकते हैं एज पर लॉ। यहाँ पर कंसर्न जो प्लेंटिफ है उसके आरोप ये थे कि जो कंसर्न रिस्पोंडेंट है उसने यूट्यूब पर एक कंटेंट जो है अपलोड किया और इसका कंटेंट डिफेमेटरी था और कंसर्निंग और टारगेटिंग था प्लेंटिफ, जिस कारण उसकी जो इमेज थी वो टार्निश हुई और इस कंसर्न व्यू को जो है कई लोगों ने देखा और अल्टीमेटली कंसर्न प्लेंटिफ जो है बिफोर कोर्ट आया कि इंजंक्शन ग्रांट करते हुए जो ये डिफेमेटरी कंटेंट है उसको रिमूव किया जाए। ठीक है जी। अब इसने करा कि अपने केस के अंदर कि सबसे पहले प्रेयर मांगी इंजंक्शन की कि दोबारा ऐसा ना करे, इसको रोको। दूसरी प्रेयर ये थी कि जो भी स्टेटमेंट है वो विदाउट जस्टिफिकेशन है और जस्टिफिकेशन क्या है इसके लिए इसको कॉल कीजिए। यहाँ पर कंसर्न रिस्पॉन्डेंट अपीयर नहीं हुआ तो अल्टीमेटली फ़ायदा किसको हो गया, प्लेंटिफ को। तीसरी बात यह थी कि उसने स्क्रीनशॉट्स रखे, उस वीडियो को रखा और उसका एनालिसिस रखा और ये स्पष्ट करने का प्रयास किया कि ये जो कंसेंट वीडियो है उसको इतने व्यूज़ मिले, जो लाखों में थे इतने लाइक्स मिले, और जो भी एविडेंसेस थी उसने इसको as per protocol of section 65 B of Indian Evidence Act. अब ये क्या हो गया है, सेक्शन 63 भारतीय साक्ष्य अधिनियम, इसके अनुसार जो है रखा। और इसके अलावा इसने ये भी बताया कि ये आदमी जो है हैबिचुअल है और इसको जो मामले होते हैं फॉर्जरी के उसके तहत भी जो है गिरफ्तार किया गया है। तो ये कंटेंट जो है वो रिलेवेंट है, इसको भी जो है नोट डाउन रखा जाए। तो कोर्ट में उनका ये भी स्टैंड था कि इंटरमीडिएटरी गाइडलाइंस बनी हुई है रिगार्डिंग द डिजिटल मीडिया और इसके जो रूल्स हैं वो हैं 2021 के, उसको भी जो है फॉलोअप नहीं किया गया while uploading such type of content. तो कोर्ट में उन्होंने यूआरएल डिस्क्रिप्शन भी पेश किया कंसर्न वीडियो का, उसके कंटेंट भी पेश किए, कंसर्न वीडियो को भी पेश किया और इससे क्या defamation हुआ उसको बताया और क्या स्टेटमेंट डिफेमेटरी थे और उससे क्या इंजरी कॉज हुई और क्या परजुरी कॉज हुई, इसको जो है बताने का प्रयास किया। और अल्टीमेटली कोर्ट ने जो है यहाँ पर ऑर्डर कर दिया कि उस इम्प्यून वीडियो को जो है आप रिमूव कीजिए।
तो साथियों, है तो ये कंटेंट बहुत छोटा, पर ये कंटेंट जो है हमें सिखाता है दस बड़ी बातें जो हमारे लिए जो है समझना बहुत ज़रूरी है। कि उदाहरण के लिए अगर wife ने हस्बैंड के विरुद्ध जो है कोई डिफेमेटरी मटेरियल पब्लिश कर दिया है, या उसने किसी मीडिया पर्सन को जो है हमारे पीछे लगा दिया कि उसने जो है अपने यूट्यूब चैनल पे या फेसबुक चैनल पे जो है पब्लिश कर दिया कंटेंट हमारे खिलाफ कि पति ने छोड़ा पत्नी को, या पति ने करी दूसरी शादी, या पति जो है पत्नी को मारपीट रहा है, क्रूरता कर रहा है, दर्ज हुआ मामला, इस तरह कंटेंट जो डिफेमेटरी कंटेंट है जिससे आपकी मानहानि होती है, या पत्नी कई बार अपशब्द लिखती है इंस्टाग्राम पे या यूट्यूब पे या फेसबुक पे, या इवन हमारी प्रोफाइल है उस पर जाके कमेंट करती है गलत सलत, तो वहाँ पर क्या करेंगे हम? फर्स्ट जो इंस्टेंस है, सबसे पहले एविडेंस को प्रिजर्व करना है, क्योंकि अगर आप सेक्शन 157 सीआरपीसी को पढ़ोगे तो पुलिस की ट्रेनिंग भी यही होती है कि सबसे पहले एविडेंस कलेक्ट करो। एविडेंस कलेक्ट नहीं करी वो एविडेंस को रिमूव कर देगी, और रिमूव कर दिया फिर आप कुछ नहीं बचेगा आपके पास में, फिर वो रिकवर करते रहो, वो बहुत बात की बात है। तो पहला इंस्टेंस क्या है अपना एविडेंस को प्रिजर्व करना। तो जो भी आपको एविडेंस दिख रही है उसके लिए आपको जाना है साइबर एक्सपर्ट के पास में और उसको एविडेंस प्रॉपर तरीके से सौंपनी है। ये है evidence preservation stage number one. Number two, उसके बाद क्या करना है, साइबर एक्सपर्ट की ओपिनियन, वो उस कंटेंट को जो है एनालिसिस करेगा, उस पर अपना जो एक्सपर्ट व्यू है वो देगा, उसका एक्सपर्ट व्यू जो है वो सपोर्ट करेगा by the virtue of consent affidavit. Clear है, जो कि पैंसठ बी इंडियन एविडेंस एक्ट या सेक्शन तिरसठ बी एस ए में जो है दिया जाएगा। साथियों, पॉइंट नंबर तीन जो है समझना है आपको कि उसके बाद आपको कंसर्न जो पक्षकार है उसको आपको लीगल नोटिस देना है, और लीगल नोटिस में आपको सारी की सारी बातें लिखनी है, किस तरह से आप व्यथित हुए, क्या क्या उसने अपकृत्य किए और किस तरह से आप जो है इसके खिलाफ चाहते हैं प्रोसीड करना और क्या क्या रेमेडी आप चाहते हैं। इसके अलावा आप कंपनसेशन की मांग भी जो है वहाँ पर कर सकते हैं। चौथी बात यह कि अगर उसका जवाब नहीं आता है या मुआवजा आपको दे नहीं होता है तो फिर आप जाइए कोर्ट के अंदर, आपको सिविल सूट जो है फाइल करना पड़ेगा और ये सूट फाइल होगा ऑर्डर सेवन रूल वन सीपीसी के प्रोटोकॉल के तहत। ठीक है जी। अब उस सूट के साथ में आपको फाइल करनी है इंटरिम एप्लीकेशंस भी, जिसमें आपको इंजंक्शन और जो डिफेमेटरी कंटेंट है उसको शट डाउन करना है या उसको अनलिस्ट करना है या रिमूव करने की मांग भी जो है करनी है आपको। इसके अलावा जो आप ड्राफ्टिंग करेंगे, मैं पढ़ रहा हूँ पॉइंट नंबर छः में, उसमें आपको विशेष जोर देना है कि ये स्टेटमेंट जो है विदाउट जस्टिफिकेशन है। जस्टिफिकेशन होगा तो बताएगा, अगर वो नहीं बता पा रहा तो वहाँ पर आपका पक्ष जो है मजबूत हो जाएगा। और सिविल मैटर्स को बियॉन्ड रीजनेबल डाउट प्रूव नहीं करना होता है, जिसका बेसिक क्राइटेरिया क्या है, प्रीपोनेंस ऑफ द प्रोबेबिलिटी. इसके अलावा जो है हमको एविडेंस को जो है सबमिट करना है विद द दावा and with the consent application, जो पॉइंट नंबर सेवन है। इसके अलावा कोई कॉन्डक्ट है कि ये इस तरह का हैबिचुअल व्यक्ति है, गलत सलत छाप रहा है, इसके पास लाइसेंस नहीं है, उसको भी जो है अपने को हाईलाइट करना है, और अगर इसकी कोई एविडेंस है तो उसको भी अपने को एनेक्स करना है। इसके अलावा इंटरमीडिएटरी गाइडलाइंस जो बनी हुई है डिजिटल मीडिया के लिए, जो एथिकल रूल्स बने हुए हैं दो हज़ार इक्कीस के, उस पर जो है अपने को निर्भर करना है, और जो कंसर्न यूआरएल को जो एक्सपर्ट ने अप्रूव किया है और उसके कॉन्टेक्स्ट में जो है अपने ओपिनियन दी है, उसको भी जो है अपने को लिस्ट करना है अपने प्लीडिंग्स के अंदर, ताकि अपने को रेमेडीज जो है स्पेसिफिक मिल सकें। और इसके अलावा उस दावे को जो है आपको एफिशिएंटली आर्ग्यू करना है, उस पिटिशन को जो है आपको एफिशिएंटली आर्ग्यू करना है, इतनी सी बात है।
तो ये मोटी मोटी बात आपको जो है समझनी होगी और जाना अपने को है कंसर्न सिविल कोर्ट में, और इसकी एक लिमिट है जुरिडिक्शन की, वो डिपेंड करती है कितना आप रेमेडी चाहते हैं, कितना मुआवजा चाहते हैं और क्या क्या आपकी रेमेडीज जो हैं आपने क्लेम करी है। एक जुरिडिक्शन होता है पेक्यूनरी जुरिडिक्शन सिविल कोर्ट्स का, उस पर जो है अपने को जोर देना है। तो ये मोटी मोटी बात है कॉज ऑफ एक्शन को लेकर, रेमेडीज को लेकर और इस तरह के मैटर में कैसे अपने को प्रोसीड करना है उसको लेकर। साथियों का टॉपिक अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ। टिल then, जय हिंद, जय भारत।